नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। Bihar में कहने को तो महागठबंधन की सरकार है और इसमें एक दो नहीं बल्कि छह राजनीतिक दल एक साथ हैं, लेकिन स्थिति ऐसी है कि जब प्रमुख पदों को पाने की बारी होती है तो उसमें राजद और जदयू का दावा बीस हो जाता है और शेष दल कहीं नहीं टिकते हैं। विशेषकर Congress की स्थिति इसी कुछ इसी तरीके की है, क्योंकि हाल फिलहाल ही जब निगम, बोर्ड और आयोग का पुनर्गठन किया गया तो उन तमाम जगहों पर कहीं भी Congress की ओर से कोई बेहतर तरीके का उनको जो कहा जाए कि पद नहीं मिला है और तमाम जगहों पर केवल और केवल राजद और जदयू के ही चेहरे नजर आते हैं। दरअसल Bihar में मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर के पहले से ही Congress की ओर से अलग-अलग दावे किए जा रहे हैं और मौजूदा समय में Congress को Bihar मंत्रिमंडल में केवल दो सीटें शामिल हैं। इसके अतिरिक्त Congress चाह रही है कि Nitish Kumar मंत्रिमंडल का विस्तार करें और दो अन्य सीटें उन्हें दी जाएं, लेकिन दो मंत्री पद पाने की लालसा लगाए Congress को अब बड़ा झटका आयोग और बोर्ड के पुनर्गठन के दौरान लगा है, क्योंकि सात वर्षों के बाद नीतीश सरकार ने Bihar में भंग बोर्ड और आयोगों का पुनर्गठन किया तो इसमें जितने भी जगह पर हुआ है वहां पे केवल के और केवल जदयू और राजद ने आपस में ही तमाम जगहों पर तमाम चीज़ों को बांट रखा है। हम अब तक गठित आयोग और बोर्ड की चर्चा करें तो मौजूदा समय में जो पिछड़ा वर्ग आयोग है उसके लिए संजय कुमार को बनाया गया है। पिछड़ा वर्ग आयोग में संजय कुमार अध्यक्ष बने हैं, वे पूर्व न्यायाधीश हैं, यानी कि उनका किसी दल से कोई वास्ता नहीं है। वहीं अति पिछड़ा वर्ग आयोग के लिए डॉक्टर नवीन आर्या को अध्यक्ष बनाया गया है, जो जदयू से आते हैं। अगर हम बात अनुसूचित जनजाति आयोग की करें तो यहाँ शंभू कुमार समन सुमन को अध्यक्ष बनाया गया है, जो जदयू से आते हैं, जबकि बाल श्रमिक आयोग के अध्यक्ष के तौर पर राजद से आने वाले चक्रपाणी हिमांशु को जगह दी गई है। वहीं अनुसूचित जाति आयोग के लिए राजेंद्र कुमार राम को अध्यक्ष बनाया गया है, जो राजद से हैं। महादलित आयोग का अध्यक्ष संतोष निराला को बनाया गया है, जो जदयू के हैं। अल्पसंख्यक आयोग का अध्यक्ष रियाजुल हक राजू को बनाया गया है, जो राजद के हैं। महिला आयोग की अध्यक्ष के तौर पर अश्वमेध देवी बनाई गई हैं, जो जदयू की पूर्व सांसद हैं। वहीं राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष के तौर पर जदयू के मोहम्मद सालिम परवेज को अध्यक्ष का जिम्मा दिया गया है, जबकि राज्य संस्कृत शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष के तौर पर राजद के भोला यादव को बनाया गया है, जो Bihar में राजद सुप्रीमो लालू यादव के बेहद करीबी माने जाते हैं। ऐसे में जिन नौ गठित आयोग और बोर्ड का पुनर्गठन किया गया है, उसमें पाँच जगहों पर जदयू से आने वाले लोगों को अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी दी गई है, जबकि चार पर राजद से आने वाले लोगों को अध्यक्ष का जिम्मा मिला है, जबकि एकमात्र पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष के तौर पर पूर्व न्यायाधीश संजय कुमार को इसका अध्यक्ष बनाया गया है। यानी कि जिन दस बोर्ड आयोग का गठन हुआ है, उसमें Congress कहीं भी शामिल नहीं है। नीतीश सरकार ने Bihar में अब तक कुल 28 में से 10 बोर्ड और आयोगों का पुनर्गठन किया है और इसमें से Congress को एक भी आयोग का अध्यक्ष का कमान संभालने का मौका नहीं देना एक तरीके से Nitish Kumar और राजद सुप्रीमो लालू यादव की ओर से Congress को Bihar में कमतर करने वाली ही स्थिति के तौर पर देखा जा रहा है। Congress के कई नेताओं की ओर से पहले भी ये बातें कही गई थी कि उनकी नज़र भी बोर्ड और आयोग के अध्यक्ष पद को लेकर के है, क्योंकि Congress चाहती है कि सरकार में उन्हें सम्मानजनक स्थिति मिले, चाहे वह मंत्रिमंडल हो, चाहे फिर बोर्ड हो, आयोग हो, निगम हो या अन्य तमाम जगहों पर हो। लेकिन मौजूदा स्थिति ऐसी है कि Congress को मंत्रिमंडल में जहां केवल दो मंत्री पद मिला हुआ है, वहीं दो नए मंत्री पदों के लिए Congress की ओर से बार बार कई बातें कही जा रही है, लेकिन अब तक न तो मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ है और न तो नए कांग्रेसी मंत्रियों को शपथ दिलाई गई है। वहीं जब अब बोर्ड और आयोग का पुनर्गठन हुआ है तो उसमें भी जिन 10 बोर्ड और आयोगों का पुनर्गठन किया गया है, उसमें से 9 में पाँच पर जदयू तो चार पर राजद के लोगों को अध्यक्ष बना दिया गया है और Congress इनमें कहीं भी कहीं पर भी नहीं दिखती है। और यही Congress के नेताओं के लिए मौजूदा समय में Bihar में सबसे बड़ी चिंता का विषय बना हुआ है कि आखिर यह कैसा सामंजस्य है जिसमें तमाम जो जगह पर अध्यक्ष बनाने की जिम्मेदारी आई तो वहां राजद और Congress ने आपस में ही बंटवारा कर लिया और Congress और Congress को इन सब में कहीं भी कोई भी उचित स्थान नहीं दिया गया। Congress के कई नेताओं ने भीतर खाने इन बातों की चर्चा भी की है कि यह बोर्ड और आयोग के पुनर्गठन के दौरान Congress को उचित प्रतिनिधित्व नहीं दिया गया है। ऐसे में अब यह देखना महत्वपूर्ण होगा कि Congress को सरकार में शामिल रहने के बावजूद किसी भी आयोग या बोर्ड का अध्यक्ष का पद Congress के लोगों का न देना Congress के नेताओं को कितना यह नागवार गुजरता है या फिर Congress इसे किस तरीके से स्वीकारती है।